नमस्कार दोस्तों। दोस्तों आप देखेंगे तो यहाँ पर मेरे हाथ में तीन दवाइयाँ हैं। पहली दवाई है एलियम सीपा 30 पोटेंसी में, दूसरी दवा है दोस्तों आर्सेनिक 30 पोटेंसी में और तीसरी दवा है sabadilla 30 पोटेंसी में। अब आप सोचेंगे कि मैं आपको इन तीनों दवाओं के बारे में क्यों बता रहा हूँ। दोस्तों हमारे पास जब भी लगातार छींकने वाला कोई मरीज आता है या ऐसा मरीज जो बहुत लंबे समय से जुकाम से परेशान है, छींकें लगातार आ रही है, नाक से पतला पानी लगातार बह रहा है या पतला पानी बहते बहते वो जो है गाढ़ा मवाद में परिवर्तित हो गया है, तो हम ये कॉम्बिनेशन बना करके देते हैं जिसमें एलियम सीपा, आर्सेनिक और sabadilla मिली होती है। तो आज का जो video हम आपको बता रहे हैं इसमें आपको इसका सबसे मुख्य घटक जो है sabadilla, sabadilla के बारे में बताएंगे। इसके 5 मुख्य उपयोग आपको बताए जाएंगे कि ये मेडिसिन कितनी ज़्यादा प्रभावी है। sabadilla को दोस्तों मोस्टली 30 पोटेंसी में यूज़ किया जाता है। 30 पोटेंसी में इसके 5 सबसे मुख्य उपयोग में यदि सर्वाधिक उपयोग की बात करें तो इसका सर्वाधिक उपयोग होता है जुकाम को ठीक करने में, चाहे वो जुकाम running nose, allergic rhinitis से धीरे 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 बढ़कर गाढ़े मवाद की तरफ जा रहा हो। अभी जो वायरल इन्फेक्शन फैला हुआ है, आप देखेंगे कि किसी भी प्रकार के वायरल इन्फेक्शन में शुरुआत होती है पहले छींकों से, नाक से पतला पानी बहता है जो धीरे धीरे आगे जाकर जुकाम का रूप ले लेता है, गाढ़ा मवाद बहने लगता है। या साइनस के केस में आप देखेंगे या नेज़ल पॉलिप के केस में देखेंगे या ऐसे लोग जिन्हें बहुत लंबे समय से सर्दी की शिकायत होती है, किसी भी चीज़ से एलर्जी होती है, छींकें आने लगती है, उनमें एक लक्षण आपको कॉमन दिखेगा कि सबसे पहले छींकें आएंगी, फिर नाक से पतला पानी बहेगा। नाक से पतला पानी बहते बहते जब लगातार लंबे समय तक जुकाम बना रहेगा तो नाक के अंदर की जो म्यूकस मेम्ब्रेन है, जो श्लेष्मिक झिल्ली है, वहाँ पर जख्म बनने शुरू हो जाएंगे। जख्म बनने के कारण दोस्तों वहाँ पर जलन पड़नी शुरू हो जाएगी। जलन पड़ने के बाद धीरे धीरे जलन और जख्म और ये जो सिक्रेशन नाक से पतला पानी बह रहा था ये आपस में मिलकर मवाद का रूप ले लेंगे और फिर गाढ़ा जो है गाढ़ा सिक्रेशन जो है जुकाम के रूप में बाहर निकलने लग जाएगा। तो ऐसा वायरल इन्फेक्शन की स्टेज में भी होता है जब लंबे समय तक वायरल इन्फेक्शन शरीर में बना रहता है, या ऐसे सभी मरीजों में होता है जो साइनस या नेजल पॉलिप की शिकायत से परेशान रहते हैं। तो इन सभी केसेस में, चाहे वो allergic rhinitis का केस हो, बार बार छींके आना, नाक से पतला पानी बहना, या साइनस के केसेस में हो जहां पर गाढ़ा मवाद नाक से निकलता रहता है, या नेजल पॉलिप के केस में जहां पर गाढ़े मवाद के साथ नाक के अंदर जलन होती हो या ऐसा लगता हो बार बार कि नाक बंद हो गई हो, sabadilla दोस्तों एक बहुत ही मुख्य औषधि है। sabadilla 30 पोटेंसी में ऐसे केसेस में 4-4 बूंद सुबह दोपहर रात दिन में 3 बार प्रभावित मरीज की जीभ पर रखेंगे तो उसे बहुत ज़्यादा आराम होता है।
Sabadilla के दूसरे उपयोग के बारे में पढ़ते हैं दोस्तों। तो sabadilla ऐसी सभी जगह दी जाती है जहां पर कोई भी बीमारी एक निश्चित समय पर मरीज को अपनी चपेट में लेती है। इसकी एक और मुख्य औषधि होती है सेड्रान, परंतु sabadilla भी दोस्तों उतनी ही प्रभावी औषधि है। हम कल्पना करते हैं एक मरीज की जिसे रोज लगातार शाम छः से सात के बीच में बुखार आता है या रोज छः से सात के बीच में लगातार नाक से जुकाम, पतला पानी बहता है। वो दिन भर ठीक रहता है, पर जैसे ही शाम के छः से सात बजती है उसकी छींकें आना शुरू हो जाती है, उसका जुकाम होना शुरू हो जाता है। तो जब किसी एक निश्चित समय पर बार बार कोई बीमारी परेशान करती है, समय निश्चित रहता है, तो वहां पर हम सेड्रान और sabadilla इन मेडिसिन की तरह सोचते हैं। तो यहाँ पर भी यदि आप sabadilla देना चाहें तो 30 पोटेंसी में सुबह दोपहर रात दिन में 3 बार 4-4 बूंद दे सकते हैं। Sabadilla का तीसरा मुख्य लक्षण है कि इसे गले में टॉन्सिल्स या गले के दर्द के लिए यूज किया जाता है, परंतु तब जब दर्द की शुरुआत बाएं गले में हो और उसके बाद जो है वो आगे जाकर के दाएं तरफ शिफ्ट हो जाए। कोई बच्चा यदि आपको मिलता है जो टॉन्सिल्स के इन्फ्लामेशन से, टॉन्सिलाइटिस से परेशान है और शिकायत करता है कि शुरुआत में मुझे गले के जो उल्टा भाग है यहाँ पर तकलीफ होती थी, जब भी मैं कुछ चीज़ निगलता था या तो मैं खाना खाता था, पानी पीता था, तब मुझे यहाँ पर दर्द होता था, परंतु कुछ समय से ये दर्द वहाँ पर बंद होकर के सीधे तरफ होना शुरू हो गया है। तो जब कोई भी दर्द गले का या टॉन्सिल्स में जो इन्फेक्शन है वो बाईं तरफ से दाईं तरफ शिफ्ट हो, और दोस्तों इसमें जब भी कोई चीज़ गर्म पीते हैं, गर्म खाते हैं, तो इस दर्द में, इस तकलीफ में आराम आता है, तो वहाँ पर हम sabadilla की तरफ सोच सकते हैं। जब भी हमारे पास टॉन्सिल्स के मरीज आते हैं तो हम कुछ विशेष कॉम्बिनेशन बना करके देते हैं, जिसमें बेलाडोना, बेराइटा कार्ब, sabadilla, लेकेसिस ये मुख्य औषधि होती है। तो इस प्रकार से लक्षणों के आधार पर हम कॉम्बिनेशन को तैयार करते हैं। आप प्लेन sabadilla देना चाहें इन केसेस में तो 4 बूंदे सुबह दोपहर रात प्रभावित मरीज को दे सकते हैं। sabadilla के चौथे लक्षण की बात करें दोस्तों तो sabadilla कृमि के पेशेंट को भी दिया जाता है। हमारे इसमें वार्म इन्फेस्टेशंस के लिए सीना, ट्यूक्रियम ये कुछ मुख्य मेडिसिन होती है, परंतु आप देखेंगे तो sabadilla के अंदर सभी तरह के कृमि को खत्म करने की क्षमता पाई जाती है। इसके लक्षणों में यह है कि यदि किसी व्यक्ति को नाक के अग्रभाग पर लगातार खुजली हो रही है, गुदा मार्ग पर लगातार खुजली हो रही है, तो ये एक लक्षण होता है कृमि का। तो ऐसा पेशेंट आपके पास आता है जिसकी हिस्ट्री मिलती है कि ये काफ़ी लंबे समय से कृमि से परेशान है, साथ में गुदा मार्ग में या नाक के अग्रभाग पर खुजली हो रही है, तो वहाँ पर भी आप sabadilla देकर के ऐसे मरीज को लाभ पहुँचा सकते हैं। ऐसे मरीजों में भी आपको sabadilla 30 पोटेंसी में 4-4 बूंद सुबह दोपहर रात देनी चाहिए। तो चौथे उपयोग के बाद आज का पांचवा उपयोग जो है sabadilla का, वो है मानसिक लक्षण पर। ऐसे मरीज आपको दोस्तों मिलेंगे जिनको किसी भी प्रकार की बीमारी नहीं होती, परंतु वो ये सोचते रहते हैं कि मुझे कोई बीमारी है। वो मानने को तैयार नहीं होते कि आप स्वस्थ हैं, उनके अंदर से ये बार बार विचार चलते रहते हैं कि मैं किसी बीमारी की चपेट में हूँ। तो ऐसा मरीज आता है जिसे वास्तव में कोई बीमारी नहीं है, परंतु उसकी मानसिकता है इस प्रकार की मैं बीमारी से घिरा हुआ हूँ, वहां पर आपको sabadilla का यूज करना चाहिए।
एग्जाम्पल के तौर पर रहते हैं कि यदि कोई व्यक्ति लगातार लंबे समय से प्रॉपर नींद पूरी नहीं ले पा रहा है, नींद ना ले पाने के कारण उसकी आंखों में बोझिल होती जा रही है, आंखें भारी हो रही है, सिर दर्द की शिकायत हो गई है, यहाँ पर बीमारी कुछ नहीं है, केवल नींद की कमी के कारण ये लक्षण आ रहा है, परंतु मरीज अपने अंदर से ये विचार बना लेता है कि मुझे कोई बड़ी बीमारी हो गई है, मुझे कोई ब्रेन ट्यूमर हो गया जिसके कारण मुझे सिर दर्द हो रहा है, आंखों में भारीपन आ रहा है। तो ये समझ लीजिए कि उसे बीमारी कुछ नहीं है, परंतु वो विचारों में अपनी बड़ी बीमारी को अपने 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 अंदर महसूस कर रहा है। ऐसे सभी केसेस में आप sabadilla दे सकते हैं। ये sabadilla का बहुत ही प्रमुख मानसिक लक्षण है। यहाँ पर भी sabadilla 30 पोटेंसी में सुबह, दोपहर, रात, दिन में 3 बार देंगे, कुछ दिनों तक लगातार देंगे तो ये लक्षण भी आपको मरीज से जाते हुए दिखेंगे। तो ये थी 5 मुख्य जगह जहां पर आपको sabadilla का यूज करना है। हम sabadilla को बहुत से कॉम्बिनेशन में यूज करते हैं, जैसे कोई व्यक्ति जुकाम वगैरह के लिए आता है, रनिंग नोज के लिए आता है, छींकों के लिए आता है, बार बार allergic rhinitis के लिए, तो allium cepa, arsenic plus sabadilla का यूज करते हैं। कृमि के लिए सिना, ट्यूक्रियम और sabadilla का यूज़ किया जाता है। जहां पर पीरियोडिक कोई बीमारी आ रही है तो वहां पर सेरडान प्लस sabadilla का यूज़ करते हैं। इस प्रकार से आप sabadilla को अपने मरीजों की स्थिति के अनुसार यूज़ कर सकते हैं। दोस्तों आज की video में इतना ही। उम्मीद करूंगा video पसंद आएगा। video पसंद आए तो प्लीज़ video को लाइक जरूर करना, चैनल को subscribe करना। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, वंदे मातरम।